Sunil is visiting Mumbai. For appointment, please call at 9779142142 and 7696286065.
नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. इसी प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो डर जाते हैं कुंडली देख के। बहुत सारे लोग जो खुद नहीं डरते उनको कोई और डरा देता है, ओहो ये आपके ग्रह तो 6 8 12 में बैठे हुए हैं और 6 8 12 को भूत बना के रख दिया है कि 6 8 12 में अगर ग्रह बैठे होंगे तो सब खत्म, अब तो कुछ नहीं हो सकता, अगर हो सकता है तो महंगे महंगे उपाय होंगे। क्या है 6 8 12? क्यों डरा जाता है इससे इतना और क्यों डराया जाता है? आज ये सारे जो है पर्दे खुलने वाले हैं। कुछ लोगों को इससे प्रॉब्लम भी होगी, लेकिन ये सॉर्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नीचे नंबर्स लिखे हुए हैं, अपॉइंटमेंट नंबर्स लिखे हुए हैं, इससे इस, इस पे आके आप, अ, सुनील जी से मिल सकते हैं, यहीं से आपको अपॉइंटमेंट मिलेगी। और, अ, गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात होनी है जी, और साथ के साथ टिप ऑफ द डे भी मिलेगी, लेकिन उसके लिए अंत तक प्रोग्राम देखना होगा। अ, स्वागत कर लेते हैं पहले सुनील जी का, बहुत बहुत स्वागत है जी।
नमस्कार पुनीत जी।
नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
अ, सुनील जी, अ, अब ऐसा है कि बहुत सारे लोग 6 8 12 को लेके बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में हैं।
जी
उनको लगता है कि जो ग्रह 6 8 12 में आ गए उस ग्रह का अब कुछ नहीं हो सकता, मतलब कुंडली में कुछ बदलेगा ही नहीं, भाग्य में कुछ बदलेगा ही नहीं।
करेक्ट
क्या ये सच है?
जी।
Sunil is visiting Mumbai. For appointment, please call at 9779142142 and 7696286065.
Puneet ji, मैं हमेशा कहता हूँ कि अधूरी जानकारी हमेशा जानलेवा होती है और ख़तरनाक होती है। और ये वही बात आपने की आज की छः आठ बारह में प्लेनेट आ गया और अब सब कुछ बुरा ही बुरा होने वाला है। ऐसा नहीं है। खास करके आज वो लोग सुने जिनके मेन ग्रह, खास ग्रह गुरु, सूर्य, मंगल छः आठ बारह में किसी घर के अंदर है। मैं छः आठ और बारह तीनों घर के उपाय के साथ साथ आपको समझाऊंगा इसका रीज़न कि ये है क्या और इससे बेनिफिट हम कैसे लेंगे, कि ये खराब ही है या अच्छा भी है। इसके क्योंकि त्रिक स्थान है ये, इसको त्रिक स्थान बोला गया छः आठ बारह। और ज्योतिष में सबसे ज्यादा अगर बदनाम घर है कोई तो ये छः आठ बारह ही है। खतरनाक बदनाम इसलिए कहा क्योंकि लोग इसका मिसयूज करके इसको आपका दुख उनकी अपॉर्चुनिटी में बदल जाता है। आपका दशा आने वाली है छठे घर की, अब आप ये करवा लीजिए, वो करवा लीजिए, ये कर दीजिए, बड़े बड़े खर्चे, और आप डर जाते हैं। और ये घर है भी ऐसे हैं जो आपको डर देते हैं, फीलिंग देते हैं डर की। सबसे ज़्यादा डर अष्टम से, एट्थ हाउस से, वहां से लगता है। पाताल है, कुआं है, शमशान है, जो मर्जी कह लीजिए इसको आप, ये वो घर है। ट्रांजिट, ट्रांसफॉर्मेशन, चेंज, जिंदगी का चेंज। सो छः आठ बारह सुनने में भी लगता है कि कुछ गलत होने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं छः नंबर की, कि आपका कोई प्लेनेट, मेन प्लेनेट है, गुरु है, वो आपका छठे भाव में है। मैं एग्जाम्पल लेके चलूंगा।
गुरु छठे भाव में आपकी उसकी आने वाली है दशा, या उसके आने वाली है अंतरदशा, या उसका प्रत्यंतर, या उसकी सूक्ष्म दशा आने वाली है। और आपको ये थोड़ी बहुत कुंडली देखने आती है, आपने देख लिया कि छठे घर की ये दशा शुरू होने वाली है, तो मैं अब क्या करूं, मैं कहां भागूं? तो थोड़ा संभलिए, इसको सुन लीजिएगा, उसके बाद आपको लगता है कि भागना है तो फिर भागिए। छठा घर रोग ऋण शत्रु, ऐसा तो नहीं है कि ये दशा शुरू होगी और आपके ऊपर रोग ऋण शत्रु वाला काम शुरू हो जाएंगे, ये घर एक्टिवेट हो जाएगा और ये चीज़ आपके लिए वर्क करेगी। नलिफाई कैसे करना है इसको समझे, इस चीज़ को समझना बड़ा ज़रूरी है। छह नंबर कुंडली का रोग वाला, ऋण वाला, शत्रु वाला दशा इसके आने वाली है। अब करेंगे क्या? ये कंसल्टेंसी का घर भी है, पांच नंबर भी वैसे तो है, ये भी है, ये नेचुरली डॉक्टर्स का घर भी है, सीए हैं उनका भी घर है, कंपटीशन का घर भी है, विवेक का घर भी है, आपका ननिहाल है, नानके आपके, उनका घर है। अब वहां है गुरु, दशा इनकी शुरू होने वाली है और इसके खुद के मालिक जो हैं वो भी कंफर्ट या डिस्कम्फर्ट लेवल में है, यानी कि वो अपने से छह आठ बारह में है, या फिर वो अष्टम में है या बारहवें घर में है, तो तो पीड़ा समझ आती है कि होगी, लेकिन इससे बचेंगे कैसे? बचेंगे ऐसे कि आपको पता है कि अब ये घर एक्टिवेट होगा, ऋण मेरे ऊपर आएगा, मेरे ऊपर कर्जा आएगा, किसी अपने जानने वाले से थोड़ा सा कर्जा ले लीजिए, उपाय का उपाय, प्लस आपने उस घर का जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स था उसको एक्टिवेट करके उसको खत्म कर दिया। जो चीज शुरू होने वाली थी वो वहां पे आपने वहां के वहां ही उसको दबा दिया। छोटा सा आप कर्जा ले लीजिए, धीरे धीरे करके उसके पैसे उसको देने वापस करने शुरू कर दीजिए। रूटीन चेकअप कराइए, डॉक्टर के पास जाइए, रूटीन चेकअप कराइए। ये भी नहीं कर सकते तो एटलीस्ट मेडिसिन लेके दान कर दीजिए। प्लस इस घर को शत्रु वाला घर भी कहा गया, तो मैं तो ये तो नहीं कहूंगा कि आप जाके किसी से शत्रुता लीजिए, नहीं। इसको नलिफाई करने के लिए आप किसी अग्रेसिव देवी या देवता उनके वहां जाइए। किस दिन जाना है? जिस दिन जिस जिस ग्रह की उस घर के अंदर प्रेजेंस है। मैं बात कर रहा था बृहस्पति की, तो बृहस्पतिवार जाइए अग्रेसिव देवी देवता के घर। भैरव बाबा हो सकते हैं, माँ काली हो सकती हैं, शनिदेव हो सकते हैं, वहां जाइए। वहां जाके जो जहां भी आप रहते हैं वहां का जो भी खासियत है वहां का प्रसाद वहां चढ़ाना शुरू कर दीजिए। दंडवत कीजिए वहां लेट के और प्रे कीजिए कि इस घर का एक्टिवेशन बुरे वे में ना हो।
छोटा सा कर्जा लेके उसका छोटी छोटी किस्तों में उसको वापस करना, किसी अपने जानने वाले से ले सकते हैं आप, वो करिए। अब इसको पॉजिटिव वे से देखते हैं। हो सकता है आपका कोई, आप लोन लेना चाह रहे हैं, लोन आपको नहीं मिल रहा, तो इस टाइम पे आपको लोन सैंक्शन भी हो जाएगा। आप छोटी मोटी किसी बीमारी से जूझ रहे थे या किसी लंबी बीमारी से जूझ रहे थे, अब ये घर एक्टिवेट हो गया तो हो सकता है कि आपकी वो बीमारी डायग्नोज भी हो जाए, उसका आपको हल भी मिल जाए और उसका सोल्यूशन, उपाय प्लस दवा आपको लगनी शुरू हो जाए। ये भी पॉसिबिलिटी बहुत हाई है। अब यहाँ पे कंडीशन क्या आती है? कंडीशन यहाँ पे ये है, मैं थोड़ा सा टेक्निकल हो रहा हूँ कि आप थोड़ा समझें, क्योंकि आप बहुत पुराने मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आज के नहीं है, आपको कम से कम छः साल मेरे साथ हो गए जुड़े, इस चैनल को छः साल हो चुके हुए हैं, तो आप इतना तो समझ चुके हैं कि मैं किस भाषा में बात कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा अगर आप ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे आपको चीज़ें समझ आएंगी। सो, उस घर के हमने पोर्टफोलियो को सेटिस्फाई करना है, सिंपल। प्लस कोशिश कीजिए वो जो ग्रह है उस ग्रह के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको तंग मत करें, उनकी मदद करें, उनकी हेल्प करें। मैं बात गुरु की कर रहा था, फादर से मत उलझिए, किसी ज्ञानी से मत उलझिए, धर्म से मत उलझिए, स्पिरिचुअलिटी से मत उलझिए, किसी के धर्म को नीचा मत दिखाइए, वरना पीड़ा तय है। सबको अपना धर्म बड़ा पसंद है, ये सच्चाई है, सबको अपना धर्म बड़ा पसंद है, हर इंसान को। तो अगर आपको पसंद है तो अगले वाले को भी वैसे ही पसंद है। तो किसी के धर्म को अगर आप उसमें नुक्स निकालते हैं, सोशल मीडिया है आजकल, राइट टू स्पीच है, राइट टू राइट है, जो मर्जी जहां मर्जी जो मर्जी लिख दिया, किसी भी धार्मिक जगह के बारे में उल्टा सीधा लिख दिया, धार्मिक जो आपकी भावनाएं उसको ठेस पहुंचाई अपने कमेंट्स के साथ, ये करना बंद कर दीजिए, ये घर आपको तंग नहीं करेगा। बात करते हैं अष्टम की, एट्थ घर की। रिसर्च का घर है, इनहेरिटेंस का घर है, अकल्ट का घर है, गवर्नमेंट का घर है, टैक्सेस का घर है। टैक्सेस दीजिए, सरकार को टैक्स दीजिए। तो बहुत सारे पोर्टफोलियो इस घर के अंदर हैं। खास चीज का ध्यान रखिए कि जिस घर के अंदर कोई प्लेनेट पड़ा हो उस जीव जंतु को और उसके रिप्रेजेंटेटिव इंसान को तंग नहीं करना। मान लीजिए अष्टम में चंद्रमा है, बाकी आपका विवेक है, समझाना मेरा फर्ज है। अष्टम में चंद्रमा है और आप वो जानवर खा रहे हैं जो पानी में रहते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में आप रहते हैं, तो नेचुरली ये वाला घर आपको तंग करेगा।
ये घर ट्रांसफॉर्मेशन का है, चेंज का है। एक जगह से बिल्कुल चेंज होके नए एरिया में जाना, ट्रांसफॉर्म होना, अष्टम प्लेस। मान लीजिए यहां चंद्रमा है, चंद्रमा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं गायें रिप्रेजेंट करती है, शुक्र को भी करती हैं। तो आपने, क्योंकि बहुत जगह ये चीज़ें चलती हैं, अवॉइड कीजिए। पानी में निकले हुए जानवर अवॉइड कीजिए। छठे वाले जो जानवर है, चींटियां आपके पेट्स हैं, उनको हर्ट मत कीजिए, जानवरों की हेल्प कीजिए, बचे रहेंगे। अष्टम के अंदर शुक्र है तो गाय के लिए सेवा कीजिए, दवाई, शुक्र दवाइयाँ। शुक्र के पास संजीवनी थी और संजीवनी से ऊपर कोई दवाई है नहीं। संजीवनी बूटी मेडिसिन का काम किया था संजीवनी बूटी ने, और संजीवनी विद्या सिर्फ शुक्र के पास है। तो अगर आप इस घर को, शुक्र यहाँ है, चंद्र यहाँ पे हैं, इस घर के जो प्लेनेट पड़े हुए हैं उनको आप ख़राब करते हो तो डेफिनेटली ये घर तंग करेगा। लेकिन आप इनकी मदद करते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए ये दशा आपको तंग नहीं करेगी। आप गाय को मार रहे हो, आप कुत्तों को मार रहे हो, ये हमारे समाज का हिस्सा है। कोई भी जानवर जो आपको सड़क पे दिखते हैं ये हमारे ही समाज का हिस्सा है, तो इनकी मदद करना हमारा फ़र्ज़ बन जाता है। और ख़ास करके अगर ऐसी पोजीशन हो तो फिर तो डेफिनेटली फ़र्ज़ बनता है। गाय के लिए मेडिसिन देना, शुक्र दवा वो आप दें, चंद्रमा लिक्विड मेडिसिन आती हैं वो इनके लिए दें। इनको भी चोटें लगती हैं, गौशाला जाइए, इनको चोटें लगती हैं, हीलिंग के लिए दवा यूज़ होती है, वो लिक्विड मेडिसिन उनको आप दीजिए, दवा दीजिए। ले पाते हैं कई तरह के, वो दीजिए, उनसे पूछिए क्या आप यहाँ पे यूज़ करते हैं, उनको दीजिए। अष्टम घर की दशा आपको तंग नहीं करने वाली। अब आपका उसका डिस्पोजल कहाँ पे है, ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है कि वो अपने से छः आठ बारह में ना हो या किसी ऐसे घर में ना हो जिसकी उसके साथ दुश्मनी है। ध्यान लेके जाऊंगा बारहवें घर की तरफ। जेल खाना, विदेश यात्रा, पागल खाना, असाइलम्स, आश्रम, ऑर्फनेज, विदेश का जाके सेटल होना, ये वो घर है, बारहवां घर। फिजूल के खर्चे। अब इसको आप सेटिस्फाई कैसे करेंगे? इस घर की एक्टिवेशन होने वाली है, इसकी दशा चलने वाली है, कैसे ठीक करेंगे इसको? अब उसके ही जानवर को पकड़िए, बारहवें घर के, बारहवें घर के साइन को पकड़ लीजिए, पाइसिस को पकड़ लीजिए, मछलियां घूम रही हैं, मछलियों को फीड करना शुरू कीजिए। घर के अंदर अगर एक्वेरियम रखा हुआ तो उनका खास ध्यान रखिए, पानी गंदा हो गया पानी चेंज कराइए, ऐसा नहीं है चलता है चलने दे, नहीं, उनकी जो स्पेशल फीड आती है उनको वो फीड कीजिए।
समय समय में उस एक्वेरियम के अंदर दवाएं भी डलती हैं, वो डलवाइए, सर्विसेज करवाइए। गुरु अगर वहाँ पे है ऑलरेडी, गुरु जीव कारक है, तो जीवों की हेल्प करनी तो वैसे ही फर्ज बन गया अपना, ऊपर से उनकी ही दशा चलने वाली है, तो आपको जीवों की हेल्प करनी पड़ेगी। कोई इंसान आपसे मदद मांग रहा है, कोई इंसान आपसे मदद मांग, मांग रहा है, थोड़े से पैसे देके आप उसकी हेल्प कर सकते हैं, दीजिए उसको। अनजान लोगों की हेल्प करना अपनी आदत में शुमार कर लीजिए, उसको अपना हैबिट बना लीजिए। अनजान ऐसा नहीं है कि राह चलते जिसको आप जानते भी नहीं है, आप उसकी भी हेल्प कर लें। कई बार आपके सामने ऐसे लोग आ जाते हैं जिनको आप जानते नहीं होते, भिखारी भी ऐसे लोग हैं, आपके दरवाजे के आगे कई लोग ऐसे आ जाते हैं जो रूटीन में आपसे कुछ ना कुछ मांगते हैं, उनको दे दीजिए। आश्रम जाइए, वहाँ जाके खाना डोनेट करके आइए। बच्चों के अनाथ आश्रम जाइए, वहाँ जाके कुछ ना कुछ दे के आइए। आपके घर में किसी का जन्मदिन है तो उस जगह मत भूलिए। बारहवां घर तंग नहीं करेगा। आइसोलेशन का घर भी है, थोड़ा सा खुद आइसोलेट हो जाइए, सर्कल छोटा कर लीजिए। सबसे ज़बरदस्त रेमेडी है ये बारहवें घर की, सर्कल छोटा करो। आइसोलेशन का घर है। जेल क्या है? आइसोलेशन। कोई गलत काम किया, जेल में डाल दिया गया, आइसोलेट, अकेले। पागलखाना क्या है? आइसोलेशन। सो थोड़ा समाज से अपने आप को आइसोलेट, अपने आप के साथ समय बिताइए। मत भूलिए कि आपका जो शरीर है उसमें जो आत्मा है, जो गेस्ट है, आपको उस आत्मा को उस शरीर के साथ टाइम स्पेंड करवाना है। हम क्या बोलते हैं? ये हमारा शरीर है। हम ये तो नहीं बोलते ना कि हम शरीर हैं, हम बोलते हैं ये हमारा शरीर है। तो आप अपने आप को समय दीजिए, आइसोलेशन में रहिए, सर्कल थोड़ा कम कर लीजिएगा अपना। अगर बहुत वाइड सर्कल है, सोशल सर्कल, उसको कम कर लीजिए। बारहवां घर की पीड़ा आपको नहीं आएगी। डिस्पोजिटर कहाँ पे है वो आपका एस्ट्रोलॉजर बताएगा कि वो उसका उपाय क्या करना है। लेकिन बारहवें घर की दशा को इस तरह से हम नलीफाई कर सकते हैं, इसका वीकनेस को इसको ख़त्म कर सकते हैं, ये आपको ख़राब ना करे इस चीज़ को ख़त्म कर सकते हैं, ये आपको तंग ना करे इस चीज़ को इस तरीके से ख़त्म कर सकते हैं। आइसोलेशन वाले जो एरिया होते हैं वहाँ पे जाकर डोनेशन दिया कीजिए। एक रूटीन बना लीजिए कि महीने की इस तारीख को हमने जाना ही जाना, खाने के लिए आटा, कोई दाल, खास करके वो प्लेनेट वहाँ पड़ा हुआ, उसका जो जो चीज़ें वो रिप्रेजेंट कर रहा है वो चीज़ें जाके उस आश्रम में जाके, अनाथ आश्रम में, वृद्ध आश्रम में, वहाँ जाके दान करना शुरू कर दीजिए। तो शर्त यह आपको ये छः आठ बारह घर की जो नेगेटिव चीज़ें आने वाली थी, इन चीज़ों से उसका आपका निपटारा हो जाएगा। जो बहुत बड़ा कर्जा चढ़ने वाला था वो छोटे में आपने कर लिया, आपने उस घर की उस चीज़ को सेटिस्फाई कर दिया जो चीज़ वो घर की डिमांड थी। कर्जा तो दस हज़ार का भी बहुत है और दस करोड़ का भी बहुत ज़्यादा है।
तो दस करोड़ का ना चढ़े, दस हज़ार में निपटारा हो जाए, तो वो आप इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। इससे आपका छः आठ बारह का त्रिक भाव का जो बैड हाउसेस हैं ये आपको तंग कम करेंगे, नहीं करेंगे। हो सकता है बहुत अच्छे से दशा निकल जाए अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हैं। बाकी डिस्पोजिटर का जो उसका मालिक है उसका चेक करवाना बहुत ज़रूरी है, वो भी कंफर्ट लेवल में हो तो फिर तो दशाएं ठीक चलती हैं, वरना वहाँ का डिस्पोजिटर भी वीक हो तो कुछ दिक्कतें आ जाती हैं। लेकिन ये अगर अपनी आदत में आप चीज़ें ऐड कर लेते हैं तो यकीन से कह सकता हूँ कि आपका सत्तर परसेंट बीमारी इसी से सॉल्व हो जाएगी।
सो छः आठ बारह के कारण जो आपके अंदर कंफ्यूजन्स भरी पड़ी थी वो सुनील जी ने एकदम सॉल्व कर दिया। और सुनील जी एक बात और भी है कि आ, मतलब ट्रेंड्स बन जाते हैं, आ, कभी राहु से डराया जाता है राहु के नाम पर, कभी छः आठ बारह के नाम पे डराया जाता है, और वाकई मतलब इस चीज़ से बाहर निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था।
जी।
और जो आज की वीडियो देखेंगे उनको ये समझ आ जाएगा कि कहीं ऐसे ही बातों में नहीं आ जाना, ज्योतिष है, साइंस है, इसके पीछे कारण होते हैं, दिक्कत है तो उपाय भी है। जहां कोई अड़चन होती है वहां ये अपॉइंटमेंट नंबर है, इस पे कॉल कर सकते हैं, मिलने आ सकते हैं, टेलीफोनिक कंसल्टेशन ले सकते हैं। बाकी गुड लक रिपोर्ट क्या कहती है, ये आज के हमारे रैंडम जो व्यूअर हैं वो अमृतसर से हैं। आपको बता दें कि सुनील जी भी अमृतसर से ही हैं, तो आज वहीं के व्यूअर हैं ये। गुरमीत सिंह हैं, बोल रहे हैं कि रनिंग इनकम नहीं है, पैसा आता है और फिर मतलब बहुत देर नहीं आता है, फिर कहीं से पैसा आएगा फिर नहीं आएगा, रनिंग इनकम नहीं है इनकी।
मैं ये बता दूं कि पुनीत जी भी अमृतसर से है और इनका भी बचपन जवानी सारी अमृतसर में निकली हुई है।
हम्म।
बाकी रही गुड लक रिपोर्ट की बात, तो जिनकी डिटेल्स जब मेरे पास आएंगी तो डेफिनेटली मैं आपको इसका सोल्यूशन ज़रूर दे दूँगा।
तो आज की टिप क्या कहती है?
आज की टिप, आज का सारा एपिसोड टिप्स के साथ भरा हुआ था, लेकिन एक टिप सभी के लिए जो जनरल है सभी कर सकते हैं, डोनेशन ऑफ फूड, खाने का डोनेशन। किस दिन? महीने में एक दिन अमावस्या, रेगुलर बेसिस पे किया गया। कुछ ना हमारी तिथियां हैं, अमावस्या होगी, संक्रांति हो गई और न्यू मून हो गया। इसमें आपने कुछ ना कुछ खाने के लिए देना ही देना है। अब आप चूज कर लीजिए, संक्रांति लेनी है आपने, अमावस्या लेनी है, या जो भी दिन आपने लेना है वो ले लीजिए। इन तिथियों को फूड का डोनेशन ज़रूर दिया कीजिए। चावल कच्चे नहीं देने, बना के दीजिए। आटा दे सकते हैं, बाकी कुछ भी दे सकते हैं। चावल थोड़ा संभल के दीजिए, खास करके कच्चे वाले। तो इन दिनों में अगर आप डोनेशन करते हैं, अगर अमावस्या को करना तो खीर जरूर ऐड कीजिएगा। आपके घर से बैड एनर्जीज निकलनी शुरू होती हैं, पितरों का आशीर्वाद आपको मिलता है। अमावस्या खास करके अगर इस दिन करते हैं तो आपके जो लोग अब नहीं हैं दुनिया में, उनका आशीर्वाद आपको मिलता है, और जिनको उनका आशीर्वाद मिले उस घर के अंदर कभी भी अड़चन नहीं आ सकती।
तो फिर आज का ये एपिसोड जो है नॉलेज भरपूर रहा और फ़ायदे से भरपूर रहा। आप सबका फ़ायदा हो, यही इच्छा हम रखते हैं, यही अरदास हम करते हैं। अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।